नमस्कार मैं हूँ अमदिवेदी और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल दासेल्फ में जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं अपनी सिरीज इंडियन पेंटिंग्स के बारे में और आज अपनी सिरीज के आखरी लेक्चर के साथ हम चर्चा करेंगे फोक पेंटिंग्स के बारे में यानि लोक चित्रकला के बारे में दोस्तों आज का लेक्चर पूरी पेंटिंग सिरीज का सबसे important लेक्चर है और यू मानिए कि अगर examiner को एक question पेंटिंग से बनाने का मौका मिलेगा तो वो folk painting यानि लोग चित्रकला को चुनेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मधुवनी paintings के बारे में दोस्तों मधुवनी paintings को मिथिला painting भी कहते हैं और traditionally ये painting मधुवनी नाम के गाउं में महिलाओं के दोरा की जाती रही है इस painting का फैलाव हमें नेपाल के तराई reason तक देखने को मिलता है और इस painting की theme जेनरली हिंदू religion से जुड़ी हुई है जिसमें की कृष्ण की तस्वीरें, राम की तस्वीरें, दुर्गा, लक्षमी, शिव की तस्वीरें कॉमली देखने को मिल जाती हैं इन paintings की तस्वीरें generally symbolic nature की होती है जैसे की मचली की तस्वीर good luck और पैदावार से जुड़ी हुई है दोस्तों मधुवनी painting auspicious occasions के हिसाब से बनाई जाती है जैसे की birth, marriage और festivals के लिए अलग paintings बनती है जिसमें की flowers, trees, animals, etc. इन सभी को gaps को full करने के लिए बनाया जाता है क्योंकि इन paintings में देखा गया है की कोई भी खाली जगा नहीं छोड़ी जाती है पूरी painting को पूरी तरह से भरा जाता है दोस्तों, traditionally ये painting दीवारों पर बनाई जाती थी जिसमें की गोबर और मिट्टी से मिला के base बनाया जाता था और फिर चावल का paste और सबजियों के colors से painting को किया जाता था और समय के साथ जो base था वो कागस का, कपड़े का और canvas में तबदील हो गया और natural colors का प्रयोग ये लोग आज भी कर रहे हैं क्यूंकि इन तस्वीरों में shading नहीं होती है तो ये तस्वीरे two-dimensional nature की होती है और madhubani painting के कुछ common features की बात करें तो double line border, bold use of color, ornate flower pattern और facial features को काफी exaggerate करके दिखाया जाता है दोस्तों madhubani painting का origin रामायर काल से माना जाता है जब मिधिला के राजा ने राम और सीता की शादी के लिए घरों को और घरों की दीवारों को paint करने का आगरह किया था और आज भी ये मानता है कि ऐसा करने से ईश्वर को प्रसंद किया जा सकता है दोस्तों जाद अतर देखा गया है कि महिलाओं को पीडी दर पीडी इस कला को पास किया जाता है और 1970 में जाके इस painting को recognition मिला जब जीतलपुर गाहों की जगदंबा देवी को रास्ट्रपती ने award दिया और जगदंबा देवी के अलावा जो लोग इससे जुड़े हुए हैं वो हैं बुआ देवी, भाटी दयाल, गंगा देवी, सीता देवी और क्योंकि ये art एक fix geographical area में ही famous है तो इसलिए मदवनी को GI Tech का status भी मिला हुआ है अब हम चलते हैं अगली painting जिसका नाम है पट्टा चित्रा दोस्तों पट्टा चित्रा उडिशा की traditional painting है और पट्टा चित्रा नाम संस्कृत भाशा से आता है जिसमें पट्टा का मतलब होता है canvas या फिर कपड़ा और चित्रा का मतलब होता है picture ये painting classical और folk element का mixture है जिसमें जुकाओ लोग चित्रण की और थोड़ा सा जादा है दोस्तों painting का base कपड़े का होता है और colors natural sources से आते हैं जैसे कि जले हुए नारियल के shells, हिंगुल, रामराज और लैम्प की कालिक इन paintings में किसी भी pencil का और charcoal का प्रयोग नहीं किया जाता है जबकि brush और प्रयोग outline बनाने के लिए किया जाता है जो कि लाल और पीले colors से बनाई जाती है और outline बनाने के बाद इसमें colors बरे जाते हैं दोस्तों painting के background को full पत्तियों से सजाया जाता है और painting के अंदर भी एक frame होता है जिसके अंदर ये painting बनाई जाती है और एक बार जब final lines बन जाती है तो paintings को lacure से coat किया जाता है जिससे कि इसकी appearance काफी glossy हो जाती है दोस्तों generally इस painting की theme जगदनाज जी की तस्वीरें और वैशनव तस्वीरें होती है और कभी-कभी इसमें शिव शक्ती की तस्वीरों को भी देखा जाता है और उडिसा के रगुराजपुर को इस art के लिए सबसे जादा famous माना जाता है दोस्तों पट्टा चित्रा paintings की images भित्ती चित्रन की images से मिलती जुलती है और mostly पुरी और कुनार के भित्ती चित्रन को ही कागस पे बनाने की कोशिश की जाती है पट्टा चित्रा में और जो पट्टा चित्रा ताल के पत्ते पर बनाया जाता है उसका नाम होता है ताल पट्टा चित्रा दोस्तों अब हम पट्वा आर्ट के बारे में जानेंगे पट्वा आर्ट बेंगॉल्स की हजारों साल पुरानी एक आर्ट है और पेंटर्स ने इसकी शुरुवात विलिज के एक ट्रडिशन से की जिसमें की देवी देवताओं से जुड़ी कहानियों को पेंट किया जाता था जिनको मंगल काववी भी कहा गया इन पेंटिंग्स को पट या स्क्रॉल्स पर किया जाता था और पीडी दर पीडी जो पटवा होते हैं जो स्क्रॉल पेंटर्स होते हैं वो अलग-अलग गाओं में जाते थे और इन स्टोरीज को खाने और पैसे की कमाई करने के लिए गागा करके सुनाया जाता है दोस्तों ट्रडीशनली इसको कपड़े पर रिलीजियस स्टोरीज को धार्मिक कहानियों को बनाया जाता है और आज की डेट में ये पोस्टर पेंट से शीट ऑफ पेपर बनाया जाता है अभी जादा तर ये पॉलिटिकल और सोशल इस्यूस के ऊपर बनाया जाते है और ये पटुआ है वो बेसिकली मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट है जो बेंगौल का वहां से आते हैं और जो अपने आपको चित्रकार कहते हैं वो 24 परगना डिस्ट्रिक्ट और बीरभूम डिस्ट्रिक्ट से आते हैं अब हम देखेंगे कलीघट पेंटिंग के बारे में दोस्तों इन पेंटिंग में 19-वी सदी में हो रहे नगरिय समाज के बदलाव यानि की अर्बन सोसाइटी में हो रहे बदलाव को दिखाया जाता है यह पेंटिंग उन रूरल माइग्रेंट के दौरा की जाती है जो बिटिशे सकाल के समय कलकत्ता में कलिघट टेंपल के आसपास सेटल हुए थे इन पेंटिंग को मिल पेपर पर वाटर कलर से मनाया जाता है और जो ब्रेश उन के लिए यूज की जाती है उसमें गिलहरी और बचले के बालों का प्रयोग किया जाता है ओरिजिनली इन पेंटिंग्स में हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरे मनाई जाती थी और समय के साथ साथ इसमें सोशल सेंटिमेंट्स को बनाने का चलन चल पड़ा कलिहट पेंटिंग को भारत की पहली ऐसी पेंटिंग माना जाता है जिनोंने निचले इस तर के सेंटिमेंट्स को एड्रेस किया और कस्टमर को डारेक्टली एड्रेस करने का चलन चला दिया इन पेंटिंग के मोस्ट रीसेंट वर्क को देखें तो इसमें पुरुष और महिला के बदलते हुए रोल को दिखाया जाता है जिसमें महिलाओं के education के introduction को दिखाया गया, महिलाओं को romantic form में दिखाया गया और कुछ satirical paintings को भी बनाया गया जिसमें की अमीरों की hypocrisy के बारे में दिखाया गया कुछ का मानना है कि इसमें British Karl के influences का काफी जादा role है पर कुछ का मानना है कि इसमें social context और local techniques major role play करते है इन paintings की legacy को लंबे समयता के scholars ने नजर अन्दाज किया है पर बीस्नी शिताबदी में इसको जागे importance मिली अब हम देखते हैं particular painting के बारे में जो की जहारखंड के tribal peoples के दौरा practice की जाती है दोस्तों particular painting भी एक तरह की scroll painting है जो की भारत की one of the ancient school of paintings में से एक है और इस painting का ममानसा के साथ close cultural association देखने को मिलता है ममानसा जो की एक बेंगॉली popular देवी मानी जाती है इन paintings का link सामाजिक और धार्मिक customs के साथ जुड़ा हुआ है जिसमें यग्य वगेरा भी दिखाए जाते है दोस्तों पैटकर painting का जो most common theme है वो है कि what happens to human life post death यानी नत्यू के बाद जिंदगी कैसी होती है हाला कि आज ये painting अपने extension के कगार पे चल रही है और पूरी तरह से decline होती जा रही है और अब हम देखते हैं कलमकारी painting के बारे में इस painting का नाम कलमकारी कलम यानी pen के नाम पर पड़ा है जो की painting करने के लिए प्रयोग किया जाते है और इसमें जो pen बनाये जाते हैं वो bamboo के sharp pointed pens होते है जिनका प्रयोग colors को regulate करने के लिए भी किया जाता है इन paintings का प्रयोग cotton के fabric पे किया जाता है और colors के लिए सबजीयों का प्रयोग होता है दोस्तों आंदरप्रदेश के श्रीकाल हस्ती और मचली पत्रनम को इसका main center माना जाता है इन paintings को artists mostly दिवार पे टांगने वाली paintings के तरह से बनाते हैं और इसका जो inspiration है वो Hindu mythology से देखने को मिलता है अब हम वर्ली paintings के बारे में जानेंगे दोस्तों वर्ली painting का नाम उन लोगों से आता है जिन्होंने painting के tradition को धाई से 3000 BC से समाल के रखा हुआ है और इनको वर्ली कहा जाता है और ये वो लोग हैं जो गुजरात और महरास्टर के border में रहते हैं दोस्तों इन paintings का resemblance भीम बेटका की गुफाओं के बित्ती चित्रन से काफी मिलता है और इनके समय की बात करें तो ये pre-historic period से इनका तालुकात मिलता है दोस्तों इन paintings को बनाने का रीदी रिवाज चौकट पर है जिसमें की अलग-अलग तरह के scenes जैसे की fish का scene, hunting का scene, farming का scene, dancing animals का scene, trees का scene और festivals के scene देखने को मिलते हैं दोस्तों इन paintings में पालाघाट की तस्वीर जो की goddess of fertility मानी जाती है वो काफी common देखने को मिलती है with very basic vocabulary जैसे की triangles, circles और squares की मदद से paintings को मनाया जाता है और इन shapes को nature से inspire किया गया है जैसे की circle को सूरज और चंद्रमा का प्रतीक माना जाता है triangle का shape conical trees और mountains से माना जाता है वही square shape है जो वो piece of land को resemble करता है दोस्तों अगर human और animal की तस्वीर को बनाना है तो दो triangles के tips को आपस में जोड दिया जाता है और जो circles होते हैं वो हाथों को depict करते हैं painting के base को बनाने के लिए लाल गेरवे रंग का प्रियोग होता है जो की मिट्टी, गोबर और कुछ ब्रांचिस को मिला करके बनाया जाता है और painting के लिए सिर्फ और सिर्फ white color का pigment यूज किया जाता है जो की गोंद और चावल के powder से मिला कर बनाया जाता है ये paintings generally कटाई के मौसम में और शादी व्याहों में अक्सर देखने को मिल जाती है दोस्तों अब हम थंगका painting के बारे में जानेगे दोस्तों थंगका painting सिक्किम की painting है और इसमें बुद्धिजम के highest ideals को यानि की महान सुध्धानतों को दिखाया जाता है Traditionally ये Buddhist monk यानि बौद्ध विक्षू और किसी particular ethnic group के द्वारा बनाया जाता था और इसकी skills को एक generation से दूसरी generation तक आगे पहुचाया जाता है अभी ये बहुत सारे लोगों तक पहुच चुकी है और अब इसको commercialize भी कर दिया गया है और इन painting से जो भी कमाई होती है वो सिर्फ art या artist को नहीं दी जाती बलकि Monasteries के maintenance पर भी इसको खर्च किया जाता है थंगकास को भी cotton के अन्वास पर बनाया जाता है और paint के नाम पर natural vegetable dyes और minerals dyes का use किया जाता है इसमें जो color का use किया जाता है उसका अपना एक अलग significance है for example लाल color intensity of passion को शो करता है चाहे वो प्रेम का passion हो या नफरत का passion golden color life और birth को शो करता है सफीद color शालींता को और काला color गुस्से का प्रतीक माना जाता है वहीं हरे color का मतलब है अंतरात्मा को दिखाना और yellow color से compassion यानि दया को दिखाया जाता है एक बार painting खतम हो गई तो इसको silk के brockets में फ्रेम कर लिया जाता है ठंगकास को उनके depiction और meaning के आधार पर तीन categories में बाटा जा सकता है पहली category में बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई वो गटना जिसमें जन्म से लेके enlightenment तक दिखाया जाता है और second वाली बहुत ज्यादा abstract मानी जाती है जिसमें कि बुद्ध के जीवन और मत्यू के beliefs के बारे में बताया जाता है जिसमें wheel of life भी include है और तीसरी category में वो paintings होती हैं जिनमें कि भगवान को कोई चीज जब अर्पन करते हैं या उनके meditation को भी उसी में show किया जाता है अब हम folk painting के आखरी part को यानि मंजुशा painting को देखेंगे ये painting बिहार के भागलपुर रीजन की है इसको अंगिका आर्ट भी कहा जाता है क्योंकि ये महा जनपत के अंग वाले हिस्से से जुड़ी हुई है और क्योंकि इन paintings में मूल भाव snake होता है सर्प होता है तो इसलिए इन paintings को snake painting भी कहा जाता है और इन paintings को जूट पे या paper पे बनाया जाता है दोस्तों इस series में हमने देखा कि भारत में paintings का एक lumber tradition है जो हमारे culture को पूरी तरह से दर्शाता है और यहाँ पर मैं इस series को विराम लगाता हूँ जल्दी मुलाकात होगी किसी दूसरे वीडियो के साथ तब तक जुड़े रहे हमारे channel The Self से और इसे like, share और subscribe करना ना भूले तब तक के लिए धन्यवाद